Hello everyone, welcome back to my class. My name is Ashutosh Tiwari. इस वीडियो में हम लोग यूपी बोर्ड के ए fellow traveller एक सहयात्री नामक पाठ का अध्ययन करेंगे, जो यूपी बोर्ड के क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर टू है। ए fellow traveller एक सहयात्री, और इसके राइटर हैं A.G.Gardiner. तो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग चैप्टर को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। I do not know, मैं नहीं जानता हूँ, which of us, हम में से कौन, got into the carriage first, इस डिब्बे में पहले प्रवेश किया। I do not know which of us got into the carriage first, मैं नहीं जानता हूँ कि हम में से कौन इस डिब्बे में पहले प्रवेश किया। इंडीड, वास्तव में, I did not know, मैं यह भी नहीं जानता था, he was in the carriage at all for some time, कि वह कुछ समय पहले से ही इस डिब्बे में था। इंडीड, वास्तव में, I did not know, मैं यह भी नहीं जानता था कि he was in the carriage at all for some time, कि वह कुछ समय पहले से ही इस डिब्बे में था। It was the last train from London to a Midland town. It was, यह था, the last train, अंतिम ट्रेन, फ्रॉम लंदन, लंदन से, टू ए मिडलैंड टाउन का मतलब होता है एक मिडलैंड नगर, अर्थात it was the last train from London to a Midland town. यह अंतिम ट्रेन थी लंदन से मिडलैंड नगर तक जाने वाली, अर्थात ये लंदन से मिडलैंड नगर तक जाने वाली अंतिम ट्रेन थी। अ स्टॉपिंग ट्रेन, एक रुक रुक कर चलने वाली ट्रेन थी। एन इन्फिनिटली लेजरली ट्रेन, और अनंत काल तक धीरे धीरे चलने वाली ट्रेन थी। लेजरली का मतलब होता है स्लो, यानी कि धीरे धीरे। ए स्टॉपिंग ट्रेन, एक रुक रुक कर चलने वाली ट्रेन थी। एन इन्फिनिटली लेजरली ट्रेन, और अनंत काल तक धीरे धीरे चलने वाली ट्रेन थी। वन ऑफ those train, उन ट्रेनों में से, which give you an understanding, understanding का मतलब होता है समझ या ज्ञान। वन ऑफ those train, उन ट्रेनों में से, which give you an understanding of eternity, जो हमें अनंत काल का ज्ञान कराती हैं। इटर्निटी का मतलब होता है अनंत, तो इसमें हो जाएगा ए स्टॉपिंग ट्रेन, एक रुक रुक कर चलने वाली ट्रेन थी, एन इन्फिनिटली लेजरली ट्रेन, और अनंत काल तक धीरे धीरे चलने वाली ट्रेन थी। वन ऑफ those train, उन ट्रेनों में से, which give you an understanding of eternity, जो तुम्हें अनंत का ज्ञान कराती हैं। आगे दिया गया है it was tolerably full, यह पूरी तरह से भरी हुई थी, when it start, जब यह शुरू हुई। It was tolerably full, यह पूरी तरह से भरी हुई थी, when it start, जब यह शुरू हुई। बट एज we stopped, लेकिन जैसे जैसे हम रुकते गए, एट the suburban stations, प्रत्येक उपनगरीय स्टेशनों पर, the travellers, यात्रीगण, एलाइटेड, उतरते गए, इन वंस एंड टू, एक में या दो में, अर्थात As we stopped at the suburban station, जैसे ही हम प्रत्येक उपनगरीय स्टेशनों पर रुकते गए, the traveller एलाइटेड, यात्रीगण उतरते गए, इन वन एंड टू, एक एक या दो दो करके। एंड बाय द टाइम, और समय के दौरान, we have left, हम छोड़ चुके थे, the outer ring of London behind, I was alone or rather I thought I was alone. And by the time, और समय के दौरान, we had left, हम छोड़ छोड़ चुके थे, the outer ring of London, London की पूरी सीमा को, अर्थात मैं समय के दौरान लंदन की पूरी सीमा को छोड़ चुके थे। बिहाइंड, पीछे, I was alone, मैं अकेला था, आर रेदर, मैंने महसूस किया, I thought, मैं सोचा, I was alone, मैं अब अकेला था। तो अब देखेंगे सेकंड इसका पैराग्राफ क्या है। There is a pleasant sense of freedom about being alone in a carriage. There is, is यहाँ पर बी का सेंस देना है, अर्थात होना का सेंस दे रहा है। तो there is a pleasant sense of freedom, स्वतंत्रता का एक सुखद अनुभव होता है, या होने के लिए इज का there is है ना, तो इज यहाँ पर बी, बी का मतलब बी के पांच रूप होते हैं, is, am, are, was, were, तो यहाँ होना का सेंस दे रहा है is. There is a pleasant sense of freedom, स्वतंत्रता का एक सुखद अनुभव होता है, about being alone in a carriage, एक डिब्बे में अकेले यात्रा करने में या अकेले होने में। That is jolting noisily through the night, जो कि आवाज़ के साथ रात्रि से झटका देता हुआ चला जा रहा है। फिर से देखेंगे, there is a pleasant sense of freedom about being alone in a carriage that is jolting noisily through the night. स्वतंत्रता का एक सुखद अनुभव होता है एक डिब्बे के अंदर अकेला होना, जो कि आवाज़ के साथ रात्रि से झटका देता हुआ चला जा रहा है। इट इज़ लिबर्टी, लिबर्टी का मतलब होता है स्वाधीनता या स्वतंत्रता कह सकते हो आप। It is liberty and unrestraint in a very agreeable form. It is liberty, आज़ादी और बेसब्री बहुत सुखद रूप में होता है। It is liberty and unrestraint in a very agreeable का मतलब होता है सुखद, यानी कि आज़ादी और बेसब्री बहुत सुखद रूप में होता है। यू कैन डू एनीथिंग, आप कुछ भी कर सकते हो। You like, जो आप पसंद करते हो। You can talk to yourself, आप स्वयं से बातें कर सकते हो। एज लाउड एज, उतना तेज जितना you please, आप चाहते हो। यू कैन डू एनीथिंग, आप कुछ भी कर सकते हो। You like, जो आप चाहते हो। You can talk to yourself, आप स्वयं से बात कर सकते हो। एज लाउड एज, उतना तेज जितना you please, जितना आप चाहते हो। And no one will hear you, यहाँ कोई भी आपको नहीं सुन रहा होगा। You can have that argument out with Jones and roll him triumphantly. Triumphantly का मतलब होता है विजयपूर्वक।
तो यहाँ पर हो जाएगा you can have that argument. Argument का मतलब होता है डिस्कस करना या तर्क करना। आउट विद जोन्स, यहाँ पर बता देना चाहता हूँ जो जोन्स है ये काल्पनिक व्यक्ति के रूप में लेखक मान रहा है, लेकिन वहाँ डिब्बे में कोई जॉन नाम का व्यक्ति नहीं है, ये केवल काल्पनिक व्यक्ति मान लिया गया है जॉन को। तो you can have that argument out with John, आप जॉन के साथ बहस कर सकते हो, डिस्कस कर सकते हो। एंड रोल हिम ट्रायम्फेंटली, और विजयपूर्वक जॉन को धूल में मिला सकते हो। इन द डस्ट, धूल में मिला सकते हो। फिर समझेंगे, you can have that argument out with John and roll him triumphantly in the dust without fear of a counter stroke, यानी कि आप जॉन के साथ किसी भी तथ्य पर डिस्कस कर सकते हो और उसे ट्रायम्फेंटली का मतलब था विजयपूर्वक धूल में मिला सकते हो। Without fear of a counter count counter stroke, बिना किसी जवाबी हमले के। तो आप उसे मतलब you can have that argument out with Jones and roll him triumphantly in the dust, आप किसी भी विषय पर जॉन से डिस्कस कर सकते हो और उसे विजयपूर्वक धूल में मिला सकते हो बिना किसी जवाबी हमले के। You can stand on your head, आप अपने सिर से खड़े हो सकते हो, अर्थात आप अपने सिर के बल खड़े हो सकते हो। You can stand on your head, आप अपने सिर के बल खड़े हो सकते हो। And no one will see you, और आपको कोई भी नहीं देख रहा होगा। You can sing, आप गा सकते हो। और डांस अ टू स्टेप, और एक दो स्टेप में नृत्य कर सकते हो, डांस कर सकते हो। फिर से समझेंगे, you can stand on your head, आप अपने सिर के बल खड़े हो सकते हो। And no one will see you, यहाँ आपको कोई नहीं देख रहा होगा। You can sing, आप गा सकते हो। और डांस अ टू स्टेप, और एक दो स्टेप आप डांस कर सकते हो, नृत्य कर सकते हो। आर अथवा प्रैक्टिस अ गोल्फ स्ट्रोक, और गोल्फ मारने का प्रयास कर सकते हो। आर अथवा play marbles on the floor, और फर्श पर आप कंचे खेल सकते हो। विदाउट let or hindrance, hindrance का मतलब होता है बिना किसी रोक टोक या बाधा के। तो without let or hindrance. Play marbles on the floor, फर्श पर आप मार्बल्स मतलब कंचे खेल सकते हो। विदाउट let or hindrance, बिना किसी रुकावट या बाधा के।